दोस्तों, आटा चक्की की रिपेयरिंग से रिलेटेड बहुत सारी कमेंट्स मुझे आती रहती हैं, जिसमें मैंने कंट्रोलर वगैरह की रिपेयरिंग का बहुत बार वीडियो बनाया है और इसमें जो भी बेसिक जो भी काम होते हैं उस पर भी वीडियो बनाया है। बट एक कमेंट हमेशा मुझे आती रहती है कि आटा चक्की में से जो आटा है वो काफ़ी मोटा आ रहा है। जो जाली हम आटे के लिए लगा रहे हैं उसमें से बहुत मोटा भाई आटा निकल रहा है, ये क्यों हो रहा है? तो यहाँ पर ये जो सबसे बड़ा कारण होता है वो क्यों होता है, मैं ज़रा सा आपको डेमो दे देता हूँ। सबसे पहले इस जाली को मैं यहाँ पर फिट करता हूँ और आपको दिखा देता हूँ कि इसमें भी वो प्रॉब्लम आ रही है। इसका क्या सॉल्यूशन होगा ये भी बता दूंगा, कुछ लाइव आपको डेमो दिखा दूंगा। अभी मैं डबिंग लाइव ही कर रहा हूँ। चलिए, अभी गेहूँ इसमें से भाई निकल रहा है, वेट करते हैं। मैं वीडियो को भाई फास्ट फॉरवर्ड नहीं करूँगा, मैं ऐसे ही लाइव दिखा रहा हूँ आपको। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होने वाला है, छोटा सा वीडियो है, देख लो, आपका फ़ायदा ही होगा। तो लगभग लगभग थोड़ा बहुत गेहूं निकल चुका है अंदर। चलिए इसको ओपन करता हूँ। ओपन हो चुका है, इसको कुछ देर हम छोड़ देते हैं स्टॉप होने के लिए। हाँ, हो चुका है। अब हम इसको खोलते हैं, माफ़ कीजिए इसको नहीं बल्कि इसको खोलेंगे क्योंकि आटा हमारा नीचे आएगा। फिर आपको प्रॉब्लम इसमें दिखाऊंगा कि इसमें प्रॉब्लम कहाँ पे आती है। पहले आपको दिखा देता हूँ आटा कितना यहाँ पर मोटा आ रहा है, जूम करके दिखाऊंगा। तो आप देखेंगे आटे के साथ ये देखिए गेहूं निकल रहा है। आखिर ये क्यों हो रहा है, इसका ये प्रॉब्लम आता कहाँ से है? यहाँ पर आप देखें, और इस फॉल्ट को काफ़ी लोग इग्नोर कर देते हैं। देखिए आप इस जाली में अगर ध्यान से देखें तो एक जगह पर कट लगा हुआ है। ये कट होने की वजह से अक्सर ये प्रॉब्लम आती है। अब यहाँ पर क्या होता है भाई, ये किस तरीके से काम करता है, ये जाली इस तरीके से फिट होती है और एक कटर इस तरीके से घूमता है। यहाँ पर सारा खेल अपना कटर का ही है। तो यहाँ पर गेहूँ वहाँ से निकलता है, दाना वहाँ से दाना निकलता है और ये कटर इस तरीके से घूमते हुए गेहूं को कट करते जाता है, जैसे मिक्सी में होता है या मिक्सर ग्राइंडर जो आप घर पे मिक्सी वगैरह इस्तेमाल करते हैं उसमें जैसे जो मेथड उसमें इस्तेमाल किया गया है सेम वही इसमें होता है। इस तरीके से गेहूं कट होता है और इस जाली से छन कर नीचे जाता है। इसका काम गेहूं को कट करना है और इसको छान कर नीचे देना इस जाली का काम है। अब इस जाली में अगर एक होल भी हो जाएगा ना, तो यहाँ से गेहूं के जो कण होंगे इस होल के बराबर वो नीचे चलते जाएंगे, इस तरीके से नीचे जाते रहेंगे। तो यही कारण होता है कि जाली में एक, एक अगर छोटा सा भी छेद हो गया ना, यानी कि जहाँ पर ये छेद है इससे अगर थोड़े से मोटे मोटे यहाँ पर छेद इस तरीके से हो गया तो ये जो यहाँ पर ये है ना, ये सारा खेल खराब कर देगा। तो इस कंडीशन में आप अपनी जाली को चेंज कर लीजिएगा। एक छोटा सा टिप्स दे दे रहा हूँ आपको मैं।
अगर आप चेंज नहीं कर पा रहे हैं तो यहाँ पर हो सके तो हल्का सा पीछे तरफ से आप हल्का सा वेल्ड करवा लीजिए इसको। ज़्यादा मोटा यहाँ पर होल तो नहीं है, बट एक गेहूं के दाने के बराबर होल है तो काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है, इसको बंद करना ज़रूरी है। अगर आप लोग चाह रहे हैं कि यार सस्ते में काम निपटाना है तो पीछे से इसको इस तरीके से गैस वेल्ड कर लीजिएगा, तो यहाँ पर अगर ये होल ब्लॉक हो, हो जाएगा तो गेहूँ आना फिर से शुरू हो जाएगा, वही मतलब आटा आना फिर से शुरू हो जाएगा। अगर आपके पास नहीं है, वैकल्पिक तौर पे यहाँ पर क्या होता है ना, यहाँ पर ये है दो नंबर की, तो हमें देखिए डेढ़ नंबर की भी साथ में मिलती है। ये जो ख़राब हुई है वो है दो नंबर की और ये है डेढ़ नंबर की। तो इसमें आप हल्का सा पतला भी अगर चाहते हैं तो डेढ़ नंबर की लगा सकते हैं, इससे भी आपका काम चल जाएगा। अगर आप चाहते हैं तो आपको लगता है कि यार डेढ़ में बहुत बारीक आ रहा है तो आप तीन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट इससे आपको छन्नी वगैरह में थोड़ा सा छान के और बारीक करना पड़ेगा। बट यहाँ पर ये अगर दो नंबर की ख़राब है तो वैकल्पिक तौर पे आप इन दोनों का इस्तेमाल कर सकते हैं, बट ज़्यादा यहाँ पर इसमें डैमेज नहीं है, हल्का सा आप इसमें वेल्ड करवा सकते हैं गैस वेल्ड के थ्रू, या कोई और ऑप्शन है तो इसमें आप कर सकते हैं, या एम सील वगैरह पीछे साइड से लगाइएगा, क्योंकि अगर इस साइड से लगाएंगे तो कटर फिर से उस जो आपने लगा रखा है उसको वो काट देगा। तो जब भी आप ये काम करें, एम सील वगैरह अगर लगाना भी चाह रहे हैं तो पीछे साइड से उसको ब्लॉक कीजिएगा, ये बेटर ऑप्शन होगा। तो यहाँ पर भाई इसी वजह से ये गेहूं जो है ना मोटा आता है। बाकी काफ़ी लोग कहते हैं कि यार कहीं हमारी मशीन से रिलेटेड फॉल्ट तो नहीं है। मशीन से रिलेटेड कोई भी फॉल्ट नहीं होता है, मशीन अपना काम प्रॉपरली करती है। घूम, इसका काम सिर्फ घूमना है, इसके पीछे जो कंट्रोलर है उसका काम है इसके सारे सिस्टम को कंट्रोल करना। ये जो बटन है, इस बटन को हम प्रेस करते करते हैं, इस बटन को हम प्रेस करते हैं, इस बटन को हम प्रेस करते हैं, तो ये कंट्रोलर से इस बटन का कनेक्शन होता है। बटन को प्रेस करने के बाद कंट्रोलर ऑन होता है। कंट्रोलर उसके बाद दो मोटर को सिग्नल देता है, एक ये वाली मोटर है मेन और एक यहाँ पर जो घूमती है सिंक्रोनस मोटर उसको सिग्नल देता है। यानी कि रिले के थ्रू इन दोनों का लोड सारा रिले में होता है, कंट्रोलर सिर्फ इनको कंट्रोल करने का काम करता है। बाकी ये जो चीज़ यहाँ पर दी गई है ये वैकल्पिक है, बाजरी गेहूं जो इसमें लिखा है वो वैकल्पिक है, इसकी वैसे कोई भी ज़रूरत नहीं होती है। बाकी भाई अगर आप कंट्रोलर का रिपेयरिंग का वीडियो चाहते हैं या फिर कंट्रोलर के कनेक्शन सीखना चाहते हैं तो वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। अगर आप इस वीडियो से काफ़ी कुछ समझ गए हैं तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में जिनके पास ये मशीन है या जो ऐसे काफ़ी वीडियो के सजेशन चाहते हैं, उनको आप ज़रूर सजेस्ट कीजिए ऐसी वीडियो, ताकि वो लोग घर पे ही सॉल्यूशन कर सकें। अभी आप वीडियो पे आए हैं तो एक छोटा सा टिप्स और देता जाऊं।
काफ़ी बार कटर से रिलेटेड प्रॉब्लम आता है। कटर में क्या होता है ना, ये डिसबैलेंस हो जाते हैं। अभी तो ये बिल्कुल बैलेंस पे है। डिसबैलेंस से मेरा मतलब है कि यहाँ पर हल्का सा टेढ़े बेढ़े हो जाते हैं और प्रॉब्लम्स आने लगती है, तो उसमें भी काफ़ी प्रॉब्लम आती है। उस वक्त गेहूँ को नहीं कट कर पाता। तो काफ़ी बार क्या होता है ना, गेहूँ साफ़ करके डालिए, कील वगैरह होती है तो या कुछ भी ऐसा चीज़ अगर आपके गेहूँ में साथ में निकल के आ रहा है तो वो आपकी जाली को डैमेज कर सकता है। उसमें कील या फिर कोई भी लोहे का कण नहीं होना चाहिए। और दूसरी बात है, यहाँ पर इस कटर में भी आप बार बार चेक करते रहिए, इसके गैप को चेक करते रहिए, इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं, यहाँ पर कोई दांत वगैरह इसका टूटा तो नहीं है, डैमेज तो नहीं है, चेक करते रहिए। वरना ये कभी पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था, एक जगह कटर टूटा था, उसने काफ़ी डैमेज किया था मशीन को। और काफ़ी बार क्या होता है ना, ये जाम हो जाता है, बहुत ज़्यादा जाम हो जाता है। तो ये जाम हो रहा है तो सिंपल तरीके से आप इसको कर सकते हैं घर पे ही। यहाँ पर मे बी ग्यारह बारह हाँ ग्यारह बारह ही नंबर का यहाँ पर वोल्ट लगा हुआ है। इसको खोलिए, इसको बाहर खींचिए, इसके अंदर जो यहाँ पर ये साफ्ट लगी हुई है उसमें क्या होता है ना, इधर और इधर से गेहूँ फंस जाते हैं या कुछ भी आप डाल रहे हैं वो फंस जाते हैं। तो वहाँ पर क्या होता है, उसको आप थोड़ा सा जैसे यहाँ पर ये देखिए, ये आटा फंसा हुआ है ना, इस तरीके से ये प्रॉपर इसकी सफाई नहीं होगी तो यहाँ पर क्या होगा ना, ये प्रॉब्लम बाद में क्रिएट कर सकता है। तो अंदर वहाँ पर क्या होगा, अगर गेहूँ अगर फंस जाए तो वहाँ पर वो गर्म गेहूँ क्या होता है ना, वो कहीं पर अच्छी तरीके से सेट हो जाता है बाद में, तो उसको बार बार रगड़ के निकालिए तो वो जाम हो रहा है। तो ऐसा काम अगर आप करेंगे तो वो प्रॉपरली फ्री हो जाएगा। ये काम करके देखिए, आपकी सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं घर में करवा दूंगा, कंट्रोलर से लेके चक्की तक का। सिंपल ट्रिक है। या फिर हाँ, मोटर का रिपेयरिंग का ये मेरा काम नहीं है, बाकी मोटर की वाइंडिंग वगैरह से रिलेटेड वो वाइंडिंग वाले चैनल पे आप देख सकते हैं। बाकी इसमें और बेसिक जो चीज़ें होंगी वो मैं आपको बताता फिरूंगा। और यहाँ पर जो सिंक्रोनस मोटर होती है उसमें जब प्रॉब्लम आती है तो उसको भी आप एक बार 220 वोल्ट की लाइन पे लगा के देख लीजिएगा, नहीं चल रही है तो फिर आप चेंज कीजिएगा, अगर चल रही है तो फिर कंट्रोलर से रिलेटेड कोई रिले वगैरह का प्रॉब्लम हो सकता है। चलिए भाई, वीडियो पसंद आई तो लाइक करके शेयर कर लेना और ऐसी ही वीडियोज़ देखने के लिए भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है।